स्त्री की गुप्त तीस कड़वी बातें मर्द और स्त्री अकेले में बैठकर जरूर सुने। नंबर एक, अधिकतर सफ़ेद बाल वाले पुरुष के साथ कोई औरत हंस के दो दिन बात कर ले तो तीसरे दिन बाल काले करवा लेता है, यह बात सच है। नंबर दो, अगर कोई लड़की अपने पति के साथ खुश है तो लड़की के मायके वाले बहुत खुश होते हैं, लेकिन अगर कोई लड़का अपनी पत्नी के साथ खुश है तो लड़की के ससुराल वालों को बहुत परेशानी और जलन होती है और वहीं लोग रिश्तों को तोड़ने की कोशिशों में लग जाते हैं। नंबर तीन, ससुराल में लड़कियां बस दो लोगों की वजह से बसती हैं, एक तो उसका खुद का पति और दूसरी सास। अगर दोनों में से आपको किसी एक का भी साथ नहीं मिल रहा है तो आपका रहना मुश्किल हो जाता है ससुराल में। नंबर चार, परवरिश और संस्कार भी बहुत मायने रखते हैं साहब, सिर्फ पढ़ लिख कर कोई अच्छा इंसान नहीं बनता। नंबर पाँच, जिस रिश्ते में आप खुद को खो देते हैं वो रिश्ता आज नहीं तो कल आपको ज़रूर दुख देगा। नंबर छः, अमूल्य रिश्तों के साथ पैसों की तुलना ना करें, क्योंकि पैसा दो दिन काम आता है जबकि रिश्ते जीवन भर काम आते हैं। नंबर सात, कुछ पति पत्नी गले मिलकर और लिपट कर रो लेते हैं क्योंकि वो एक दूसरे के दुख को समझते हैं, क्योंकि वो तन से ज़्यादा मन से जुड़े होते हैं। नंबर आठ, घर में महिलाओं को पल्लू और घूंघट में रखने की सलाह देने वाला पुरुष खुद पूरे घर में चड्ढी पहनकर घूमता रहता है। नंबर नौ, हम सफ़र चाहे कितना गरीब हो मगर अच्छा होना चाहिए जो आपकी इज्जत करे, क्योंकि गरीबी काटी जा सकती है मगर किसी बुरे इंसान के साथ ज़िंदगी नहीं। नंबर दस, पति सिर्फ प्यार करने वाला एक खिलौना नहीं है, जिम्मेदारियों से उलझा इंसान भी है, इसलिए उससे बहस करके उसका दिल ना दुखाएं, उसके निर्णय करने में सहयोगी बने, अवरोधक नहीं। नंबर ग्यारह, अच्छे और सहनशील उतने ही बने जितने में काम चल जाए, क्योंकि सीधे पेड़ को काट देते हैं लोग और सच्चे रिश्ते को छोड़ जाते हैं लोग। नंबर बारह, इतना कुछ सहने के बाद भी एक औरत सिर्फ अपने पति से प्यार और उसका साथ मांगती है, पर अफसोस कई मर्द इसका एहसास नहीं कर पाते। नंबर तेरह, जब बहू लाएं तो उसे एडजस्ट होने का समय दें। बीस बाईस साल की लड़की से पचास साल की महिला वाली समझदारी की उम्मीद ना करें। नंबर चौदह, ज़िंदगी में ऐसे लोग भी मिलते हैं जो वादे तो नहीं करते लेकिन निभा बहुत कुछ जाते हैं। अक्सर वही रिश्ते लाजवाब होते हैं जो एहसानों से नहीं एहसासों से बनते हैं। नंबर पंद्रह, इंसान तो आधा तभी मर जाता है जब वो अपने सबसे नज़दीकी इंसान से धोखा खा जाता है।
दोस्तों, मेरा हौसला बढ़ाने के लिए वीडियो को एक लाइक और कमेंट में हर हर महादेव ज़रूर लिखें। नंबर सोलह, मर्द और औरत के बीच का रिश्ता इतना उलझा हुआ क्यों है? क्योंकि मर्द ने सिर्फ औरत के साथ सोना ही सीखा है, जागना नहीं। नंबर सत्रह, जब पति पत्नी से प्यार करते हैं तब कमरे का दरवाज़ा बंद कर देते हैं, लेकिन जब लड़ते हैं तब सब लोगों को इकट्ठा क्यों कर लेते हैं? नंबर अठारह, अपनी बीवी की खुशियों का ख्याल दुनिया के हर रिश्ते से पहले किया करो, क्योंकि तुम्हारी माँ के लिए तुम्हारे पिता हैं, बहन के लिए बहनोई है, भाई के लिए भाभी हैं, लेकिन तुम्हारी बीवी के लिए तुम ही सब कुछ हो। नंबर उन्नीस, जो बिस्तर तक ले गया उसे प्रेमी कहते हैं, और जो सीने से लिपट कर रोया फिर वो कौन है? नंबर बीस, खाना, सोना, बच्चे पैदा करना और मर जाना, यह गुण तो जानवर के भी हैं। मनुष्य बनने के लिए तर्क, बुद्धि और सामाजिक लक्ष्य जरूरी है। नंबर इक्कीस, किसी स्त्री के गैर मर्द से संबंध तब शुरू हो जाते हैं जब उसकी ख्वाहिश अपनों से पूरी नहीं होती। बात कड़वी है लेकिन सत्य है। नंबर बाईस, औरत अगर भोली भाली हो तो उसे लोग गाय कहते हैं, और वही आदमी अगर भोला भाला हो तो लोग उसे गधा कहते हैं। नंबर तेईस, किसी लड़की को इतना भी मैसेज मत करो कि वो खुद को करीना और तुमको कमीना समझने लगे। नंबर चौबीस, प्रेम में से अगर संभोग शब्द को निकाल दिया जाए तो इस दुनिया में सिर्फ गिने चुने ही प्रेमी प्रेमिका बचेंगे। नंबर पच्चीस, जिस औरत के पास ये दो चीज़ें होती हैं वो किसी से भी संबंध बना लेती है। पहली जो हमेशा दूसरों से संबंध बनाने की सोचती हो, और दूसरा जिसे अपनी इज्जत आबरू का ख्याल ना हो। नंबर छब्बीस, एक औरत पूरी ज़िंदगी दो चीज़ें छुपाती है, एक अपनी इच्छा और दूसरी अपनी तकलीफ़। यह बात सच है। नंबर सत्ताईस, संभोग वाले कमरे में इन बातों का ध्यान रखें। एक, संभोग कभी लोहे के बेड पर ना करें। दो, संभोग वाले बेड पर कभी भोजन ना करें। तीन, संभोग वाले कमरे में कभी आईना ना लगाएं। नंबर चार, संभोग वाले कमरे में इलेक्ट्रिक सामान और तेल ना रखें। नंबर अट्ठाईस, शरीर से सुंदर होने वाली महिला आपको केवल एक रात खुशी दे सकती है, लेकिन दिल से सुंदर होने वाली महिला आपको ज़िंदगी भर सुख देती है। इसलिए दिल से सुंदर होने वाली महिला के साथ विवाह करना ज़्यादा अच्छा होगा। नंबर उनतीस, मर्द अगर एक बार पराई औरत के चक्कर में पड़ जाए तो फिर उसे अपनी औरत की कमी कभी महसूस नहीं होती है। नंबर तीस, जो औरत झूठ बोलने की कला में माहिर होती है वो औरत सभी को सिर्फ गुमराह और बेवकूफ़ बना सकती है, लेकिन अपना घर कभी नहीं बसा सकती। नंबर इकतीस, अंधा प्यार तो एक ज़माने में हुआ करता था, आजकल तो प्यार पैसा देखकर होता है। कुछ लोग वीडियो को इग्नोर कर देते हैं और अपने जीवन से जुड़ी बेहतरीन जानकारियाँ छोड़ देते हैं। आपसे मेरी प्रार्थना है, मेरा मनोबल बढ़ाने के लिए वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और अगर मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। धन्यवाद। राधे राधे। आपका दिन शुभ हो।